हम लोग देखते हैं repertory में स्पेसिफिक बात करेंगे Boenninghausen की जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट मोस्ट फेमस जो repertory थी जिसका नाम है BTPB या Boenninghausen Boenninghausen therapeutic pocket book. Boenninghausen therapeutic pocket book most famous जो repertory है Boenninghausen की, जिसका नाम है Boenninghausen therapeutic pocket book. Boenninghausen therapeutic pocket book जिसे हम बोलते हैं BTPB। ठीक, इसका पहले हम लोग देखते हैं इंट्रोडक्शन देखते हैं। तो जो Boenninghausen थेराप्यूटिक पॉकेट बुक जो है BTPB, इसका एग्जैक्टली फुल जो कंप्लीट नेम क्या है जो गवर्नमेंट जॉब में आता है और जो आपको पता होना चाहिए वो एग्जैक्टली क्या है, therapeutic manual for homeopathic physician. Therapeutic manual for homeopathic physician for use at sick bed and in the study of materia medica. ये पूरा का पूरा जो नाम है, ये कंप्लीट जो फुल नेम है किसका, BTPB का, वो है क्या, therapeutic manual for homeopathic physician for use at sick bed and in the study of materia medica. ठीक, एक बार देखते हैं, therapeutic manual for homeopathic physician for use at sick bed and in the study of materia medica. ये पूरा का पूरा नाम है जो आपको पता होना चाहिए। ठीक, आगे देखेंगे इसका जो पब्लिकेशन है फर्स्ट टाइम जो वर्ल्ड में आई थी 1846, 1846 में आई थी। गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है, वाइवा का क्वेश्चन है, ठीक है, शॉर्ट नोट्स में भी आता है। तो ये जो है कब पब्लिश हुई थी, 1846, 1846 में आई थी, आपको याद होना चाहिए। रिटर्न इन जर्मन, ओरिजिनली जो है ये जर्मन लैंग्वेज में लिखी हुई थी। ओरिजिनली जो है ये किस लैंग्वेज में लिखी हुई थी, जनरल, जर्मन लैंग्वेज में लिखी हुई थी। इसके अलावा फ्रेंच में भी ये हमें मिलती है, ठीक है। लेकिन जो ओरिजिनल वर्क था डॉक्टर Boenninghausen का वो किस लैंग्वेज में था, जर्मन लैंग्वेज में था एंड इसे ये हमें फ्रेंच लैंग्वेज में मिलती है। बाद में आगे जाकर इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया, मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर देखते हैं जो BTPB है एग्जैक्टली जो कॉम ये है कॉम कॉम्बिनेशन ऑफ तीन repertory, थ्री रिपर्टरीज, तीन रिपर्टरीज को कंबाइन करके डॉक्टर Boenninghausen ने इसे बनाया था। और जो तीन repertory हैं वो Boenninghausen के द्वारा ही लिखी गई है। डॉक्टर Boenninghausen जो हैं उन्होंने जो तीन repertory लिखी थी 1846 से पहले, उन तीन repertory को ही कंबाइन करके उन्होंने फाइनल एक नई repertory फॉर्म की, इसका नाम है BTPB। कौन कौन सी है, पहली repertory है एंटीसोरिक repertory. फर्स्ट repertory कौन सी है? एंटीसोरिक repertory 1832 में आई थी, ठीक है। दूसरा है नॉन एंटीसोरिक repertory 1835 में आई थी। और लास्ट में है kinship of homoeopathic medicine, kinship of homoeopathic medicine जो आई थी 1836 1836 में आई थी। तो इन्होंने क्या है, ये जो तीनों के तीनों repertory है, इन तीनों repertory को डॉक्टर Boenninghausen के द्वारा लिखी गई थी, इन्हें बनाई गई थी। लेकिन बाद में डॉक्टर Boenninghausen ने क्या किया, antipsoric, non antipsoric, kinship, kinship of homoeopathic medicine, इन तीनों को कंबाइन करके फाइनली एक repertory फॉर्म की, जिसे हम क्या बोलते हैं, BTPB, जिसे हम बोलते हैं Boenninghausen, Boenninghausen therapeutic pocket book हम उसे बोलते हैं, ठीक। आगे देखेंगे इन ओरिजिनली बुक, जो ओरिजिनल बुक थी डॉक्टर Boenninghausen के द्वारा जो लिखी गई ओरिजिनल बुक थी BTPB, उसमें जो medicine थी उसमें थी medicine कितनी, 126। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है गवर्नमेंट जॉब में, वाइवा क्वेश्चन में आपको याद होना चाहिए। जो Boenninghausen के द्वारा लिखी गई जो ओरिजिनल जो जर्मन लैंग्वेज में लिखी गई थी बुक, उस बुक में जो टोटल medicine थी वो कितनी थी, 126। कितनी थी, 126 medicine थी उसमें, ठीक है। उसके बाद इस BTPB को डॉक्टर एलन, एलेंस के द्वारा, एलेंस के द्वारा क्या किया गया था, उसमें कुछ चेंज किया गया और चेंज करके वो एलेंस के एडिशन के फॉर्म में आया। जो BTPB है आगे जाके एलन ने उनमें क्या किया, वर्क किया, और एलन ने वर्क करने के बाद जो BTPB का जो नया एडिशन आया हम उसे क्या बोल सकते हैं, एलेंस एडिशन बोल सकते हैं। और उस एलेंस एडिशन में medicine कितनी थी, 342, 342। कितनी थी, 342 मीन्स 342 medicine थी। उसमें क्या है, जो 342 medicine कैसे आई एग्जैक्टली डॉक्टर जो एलेंस हैं उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने क्या किया इस पे जो थर्ट-, 342 है उसमें 220 क्या है, न्यू मेडिसिन्स हैं, 220 क्या है, न्यू मेडिसिन्स हैं। और जो ओल्ड medicine थी 26, उसमें से उन्होंने क्या कर दिया, 4 माइनस कर दिया, बचा कितना, 122 बचा। 122 और 220 कितना हो गया आपका, थ्री, 342 हो गया। कितना हो गया, 342 हो गया। फिर से एक बार हम देखते हैं क्या हुआ। एलेंस ने इस BTPB पे वर्क किया, वर्क करने के बाद उसमें कुछ चेंज लेके आया और, और BTPB का जब एलेंस के द्वारा चेंज किया गया तो हम उसे हम बोलेंगे एलेंस एडिशन बोलेंगे। जब एलन ने जब इस पर वर्क किया तो उस उन्होंने, उन्होंने क्या किया, इसमें ट्वेंटी, टू हंड्रेड ट्वेंटी, दो सौ बीस, two hundred twenty, two hundred twenty या 220 न्यू मेडिसिन्स को ऐड कर दिया, पहली इंपॉर्टेंट चीज़। जो दूसरा है इस बुक में जो ऑलरेडी वन ट्वेंटी सिक्स, एक सौ छब्बीस जो मेडिसिन थी उसमें से चार मेडिसिन को क्या कर दिया उनने, माइनस कर दिया, मीन्स उन चार मेडिसिन को उनने क्या कर दिया, उसमें से रिमूव कर दिया, ठीक है। तो टू ट्वेंटी, दो सौ बीस नहीं ऐड कर दी, 126 ऑलरेडी उसमें है और 126 में उन्होंने क्या कर दिया, चार मेडिसिन को रिमूव कर दिया। तो 126 को में से चार रिमूव कर दें तो कितना बचेगा, 122 बचेगा। और वो 122 मतलब 122 और 220, 122 और 220, 220 एंड 122 दोनों को जोड़ के फाइनली कितनी हो गई यहाँ पर 342, 342 मेडिसिन हो गई। तो एलेंस एडिशन में कितनी मेडिसिन है, 342 मेडिसिन है। 342 में से ओल्ड वाली कितनी है, 122 हैं। 122 क्यों हैं, क्योंकि उसमें जो 126 थी ओरिजिनली उसमें से उन्होंने चार को रिमूव कर दिया, कितनी बची उसमें 122 बची, और नई वाली उन्होंने कितनी ऐड कर दिया, 220 न्यू मेडिसिन ऐड कर दिया। गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है, वाइवा क्वेश्चन है कि एलन के द्वारा या एलन एडिशन में जो BTPB का जो एलन एडिशन है उसमें कितनी न्यू मेडिसिन डॉक्टर एलन के द्वारा ऐड की गई, 220। ओल्ड मेडिसिन कितनी हैं, 122। ओरिजिनल तो 126 हैं, लेकिन 122 क्यों हैं, क्योंकि एलन ने क्या कर दिया, उस 126 में से चार मेडिसिन को रिमूव कर दिया, जिस कारण से वहाँ कितनी बची, 122 हमें वहाँ मिलती है। तो टोटल कितनी हो गई, 342 हमको वहाँ मिलती है। ठीक, आगे बात करते हैं वो कौन कौन सी चार मेडिसिन हैं जो रिमूव की गई, किसमें से, 126 में से चार रिमूव की गई, वो कौन सी चार मेडिसिन है जिसके नाम मैं आपको बताता हूँ। तो जो चार मेडिसिन है वो है कौन सा, एंगोस्ट्रा। पहला है Angostura, A N G U S T U R A, Angostura. दूसरी है Magnetis polyambo, Magnetis polyambo second medicine है। तीसरी है Magnetis polus erectus, Magnetis polus erectus तीसरी मेडिसिन है। और फोर्थ नंबर की जो मेडिसिन है वो है मैग्नेटिस पोलस ऑस्ट्रेलिस, ऑस्ट्रेलिस, ठीक है। तो ये टोटल चार मेडिसिन्स हैं जो ओरिजिनल 126 में से रिमूव की गई एलन के द्वारा, जो एलन के एडिशन में ये चारों जो मेडिसिन है नहीं है, लेकिन जो ओरिजिनली डॉक्टर Boenninghausen के द्वारा लिखी गई 126 रेमेडी वाली जो BTPB है उसमें ये चारों मेडिसिन प्रेजेंट हैं। तो ये चारों मेडिसिन जो हैं ओरिजिनल में प्रेजेंट हैं, एलेंस में ये कैसी हैं, एबसेंट हैं। आगे बात करते हैं डॉक्टर रॉब-, रॉबर्ट्स एडिशन। रॉबर्ट्स का भी एडिशन आया। रॉबर्ट, डॉक्टर और रॉबर्ट ने भी क्या किया, <clears throat> BTPB पे काम किया और उसके बाद उन्होंने काम करने के बाद उस पर उन्होंने कुछ चेंज लेके आया, उसे हम क्या बोलेंगे, रॉबर्ट्स एडिशन बोलेंगे, जिसमें 364, 364, इसमें कितनी दवाइयाँ हैं, 364 दवाइयाँ हैं, 364। तो ओरिजिनल में कितनी है 126, एलेंस एडिशन में कितनी है 342, 342, एंड जो रॉबर्ट्स एडिशन है उसमें कितनी है 364, कितनी उसमें 364 है। फिर से एक बार देखते हैं, ओरिजिनल में 126, एलेंस में कितनी है 342, और जो रॉबर्ट्स एडिशन है उसमें कितनी है 364। तो गवर्नमेंट जॉब में क्वेश्चन आ सकता है, रॉबर्ट्स एडिशन में कितनी MEDICINE है 364 बताना पड़ेगा, एलेंस में कितनी है 342 बताना पड़ेगा, और ओरिजिनल जो Boenninghausen द्वारा लिखी गई BTPB उसमें कितनी है 126 है, ठीक है ना। एलेंस ने कौन सी चार MEDICINE रिमूव की, इनके नाम ही हैं, कितनी MEDICINE रिमूव की, 4 MEDICINE रिमूव की। ओरिजिनली एलेंस ने ओरिजिनल बुक से कितनी MEDICINE रखी, 122 MEDICINE को रखी। <clears throat> आगे बात करेंगे सेवनटीन, सत्रह mental rubrics in aggravation chapter under the rubric excitement emotional. क्या है अगला इंपॉर्टेंट चीज़ है, 17 मेंटल रूब्रिक्स जो हैं <clears throat> इन एग्रावेशन चैप्टर, एग्रावेशन के चैप्टर में 17 मेंटल रूब्रिक रखे गए हैं। एग्रावेशन वाले चैप्टर में 17 मेंटल रूब्रिक रखे गए हैं, और वो भी कौन से रूब्रिक के अंतर्गत रखे गए हैं, एक्साइटमेंट इमोशनल। एग्रावेशन के अंदर जाएँगे, एक्साइटमेंट इमोशनल रूब्रिक है, उसके अंतर्गत उन्होंने कितने रखे हैं, 17 मेंटल रूब्रिक रखे हैं। तो एग्रावेशन चैप्टर के एक्साइटमेंट इमोशनल रूब्रिक के अंदर 17 मेंटल रूब्रिक क्या रखा गया है। तो 17 जो मेंटल रूब्रिक्स हैं वो एग्रावेशन चैप्टर के एक्साइटमेंट इमोशनल रूब्रिक के अंदर रखा गया है, ठीक है। <clears throat> आगे बात करेंगे sensation and complaint. Sensation and complaint की बात करेंगे तो सेंसेशन एंड जो कंप्लेंट चैप्टर है, इस चैप्टर को एलन द्वारा चेंज करके सेंसेशन कर दिया गया। जो डॉ-, जो एलन एडिशन है, जो एलन का जो एडिशन है, उस एलन एडिशन में जो original sensation and complaint chapter था, उस सेंसेशन एंड कंप्लेंट चैप्टर को एलेंस एडिशन में चेंज कर दिया गया है। उसका क्या नाम हो गया उसमें, सेंसेशन। ओनली सेंसेशन की बात करेंगे, मतलब एलेंस एडिशन की बात कर रहे हैं, एंड सेंसेशन एंड कंप्लेंट की बात कर रहे हैं तो वो ओरिजिनल Boenninghausen का जो वर्क है 126 वाला जो BTPB है उसकी बात कर रहे हैं। आगे बात करेंगे आगे देखा गया है कि कॉन्कोडेंस, कॉन्को, कॉन्कोडेंस जो है chapter change into relationship of remedies. जो एलन थे उन्होंने जो एलन एडिशन की बात करेंगे, एलन एडिशन में हमको एक और चेंज मिलता है। एक और चेंज हमको क्या मिलता है कि जो ओरिजिनल जो कॉन्कोडेंस चैप्टर था, जो ओरिजिनल चैप्टर था कॉन्कोडेंस चैप्टर था, कॉन्कोडेंस चैप्टर था, इस कॉन्कोडेंस चैप्टर को एलन एडिशन में या डॉक्टर एलन के द्वारा चेंज करके क्या रख दिया गया नाम इसका, रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज़। क्या नाम रख दिया गया, रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज़। ठीक है, तो ये सेकंड चेंज हमको यहाँ पर मिलता है। आगे बात करते हैं जो कॉन्कोडेंस चैप्टर था जिसको उन्होंने कन्वर्ट काय में किया, रिलेशन ऑफ रेमेडीज़ में। इस रिलेशन ऑफ रेमेडी वाला जो चैप्टर है, जो जिसका नाम पहले क्या था, कॉन्कोडेंस था, बाद में एलेंस ने इसको क्या कर दिया, रिलेशन, रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज़। इस चैप्टर में कितनी रेमेडीज़ उन्होंने ऐड की, 21 रेमेडीज़ ऐड की। उन्होंने इसमें क्या किया, 21 रेमेडीज़ ऐड की। और ये जो चैप्टर था relationship of remedy, it is a very important for useful for second prescription. Most important चीज़ आपको याद रखना है, सेकेंड प्रिस्क्रिप्शन के लिए बहुत उपयोगी था। एलेंस एडिशन का, एलेंस एडिशन का वो कौन सा चैप्टर है जो का एलेंस एडिशन का वो कौन सा चैप्टर है जो सेकेंड प्रिस्क्रिप्शन के लिए यूजफुल होता है, उसका नाम है relationship of remedies. Relationship of remedies जो है it is the most important, most you, most useful chapter for किसके लिए, सेकेंड प्रिस्क्रिप्शन। सेकेंड प्रिस्क्रिप्शन के लिए बहुत उपयोगी है। और इस चैप्टर में कितनी MEDICINE ऐड की गई हैं, 21 रेमेडीज ऐड की गई हैं। एंड आगे बात करेंगे, ये जो चैप्टर है कंटेंट कितनी MEDICINE है इसमें, 142 टोटल इसमें कितनी MEDICINE है, 142। टोटल इसमें कितनी MEDICINE हैं, 142 MEDICINE है, 142 MEDICINE हैं। एक बार फिर रिवाइज करते हैं, एलेंस एडिशन में कॉन्कोडेंस को काय में कन्वर्ट किया गया, रिलेशनशिप ऑफ रेमेडी में, ये चैप्टर का नाम हो गया। इस चैप्टर में एलेंस ने कितनी MEDICINE ऐड की, न्यू 21 MEDICINE ऐड की। उसके बाद ये जो चैप्टर है इसमें इसका यूज़फुल ये काय में यूज़ होता है, सेकंड प्रिस्क्रिप्शन को बनाने में, को प्रिपेयर करने में। एंड इसमें टोटल इस रिलेशनशिप ऑफ रेमेडी में टोटल कितनी MEDICINE हैं, one twenty two, sorry one forty two, एक सौ बयालीस जो MEDICINE हैं इस चैप्टर में इंक्लूड की गई हैं। पूरे के पूरे गवर्नमेंट जॉब के क्वेश्चन हैं। आगे बात करेंगे Allen's add large number of eye symptom. Allen's edition में एलन के द्वारा, एलेंस एडिशन में एलन के द्वारा आई सिम्टम को लार्ज नंबर में आई सिम्टम को क्या किया गया, ऐड किया गया। लार्ज नंबर में कोई क्वेश्चन आ सकता है कि लार्ज नंबर में कौन सिम्टम को ऐड किया गया, आई के, के सिम्टम्स को ऐड किया गया। आगे बात करेंगे Allen change amelioration into aggravation. Allen ने चेंज किया, ओरिजिनल वर्क में चेंज किया, तो उन्होंने क्या चेंज किया, एक और एम्लोरेशन को काय में चेंज किया, एग्रावेशन में, because better adaptability of book, book की बेटर एडाप्टेबिलिटी के लिए, बुक के बेटर यूज़ के लिए, सभी फिजिशियन के द्वारा प्रॉपर यूज़ के लिए उन्होंने क्या किया, एम्लोरेशन को काय में कन्वर्ट कर दिया, एग्रावेशन में कन्वर्ट कर दिया। तो ये इंट्रोडक्शन है किसका, Boenninghausen की जो BTPB जो repertory है उसका। और इसमें जितने भी मैंने पॉइंट्स बताए it is a very most important points हैं किसके लिए, गवर्नमेंट जॉब के लिए, BHMS के लिए, डिप्लोमा कोर्स के लिए, एमडी कोर्स के लिए, कोई भी कंपटीशन एग्जाम में इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं जो आपको आने चाहिए, याद होने चाहिए। आप प्रॉपरली इसको एक दो बार रीड करेंगे प्रॉपरली तो I think आपको पूरा याद हो जाएगा, दिमाग में सेट हो जाएगा। आपको इसको सेट करना दिमाग में, क्योंकि हर पॉइंट अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हर पॉइंट जो मैंने आपको यहाँ बताए सभी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। Boenninghausen repertory में जो Boenninghausen repertory थी उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया था, कैसे? तो translation into English by first translation 1846, first translation 1846, अठारह सौ छियालीस में किया गया। सेकेंड ट्रांसलेशन 1847, जो सेकेंड ट्रांसलेशन किया गया वो कब किया गया, 1847। थर्ड ट्रांसलेशन जो किया गया 1847, ठीक, मतलब जो फोर्थ ट्रांसलेशन है उसके लिए कोई स्पेसिफिक ईयर दिया नहीं गया है। एंड फिफ्थ नंबर का जो ट्रांसलेशन है वो 1891, 1991 में by T F Allen, by T F Allen 1891 में डॉक्टर टी एफ एलन के द्वारा किया गया। और एक मेजर चेंजेस किया गया, add one more book of Boenninghausen, two side of human and relationship. तो जो फिफ्थ एडिशन था जो 1891 में टी एफ एलन के द्वारा किया गया था ट्रांसलेट, उन्होंने क्या किया था, इस एडिशन में एक इंपॉर्टेंट बुक Boenninghausen की एक और इम्पॉर्टेंट जो बुक थी उसे उन्होंने क्या किया, इसमें ऐड किया, जिसका नाम है two side, Two side of human and relationship, जो ये आई थी 1853, 1853 में आई थी ये वाली बुक। और इस बुक को उन्होंने क्या किया था, ड्यूरिंग ट्रांसलेशन क्या किया था, इसमें ऐड किया था। ठीक, तो गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन हो सकता है कि जो two side, two sides of human and relationship, इस बुक को कौन से ट्रांसलेशन में या कौन से नंबर के ट्रांसलेशन में उसको ऐड किया गया, फिफ्थ नंबर के कौन से ईयर में आया था, 1891 में आया था। किन्होंने ऐड किया था, टी एफ एलन ने ऐड किया था। ठीक, नेक्स्ट बात करेंगे जो सिक्स्थ नंबर का एडिशन था वो 2000 में आया था। सिक्स्थ नंबर का जो एडिशन था वो कब आया, 2000 में आया। तो टोटल 6 ट्रांसलेशन किए गए, फर्स्ट 1846, सेकंड 1847, थर्ड 1847, फोर्थ के लिए स्पेसिफिक कोई मेंशन नहीं किया गया है, फिफ्थ जो है 1891 बाय टी एफ एलन, ठीक है, एंड सिक्स जो है 2000 में या 2000 में से ट्रांसलेट किए गए। टोटल ये 6 ट्रांसलेशन किए गए किसके, Boenninghausen की BTPB का। ठीक, आगे हम देखते हैं फिलॉसफी बैकग्राउंड। जो BTPB बुक था Boenninghausen का, जो BTPB बुक था उसका फिलॉसफी बैकग्राउंड क्या था एग्जैक्टली जो वो है book complete symptom and concomitant symptom based थी। एग्जैक्टली जो इस repertory में डॉक्टर Boenninghausen ने सिम्टम्स को कैसे फॉलो किया था, कंप्लीट सिम्टम को फॉलो किया था या कंप्लीट सिम्टम्स को यूज़ किया था एंड कॉन्कोमिटेंट सिम्टम्स को यूज़ किया था। क्यों किया था? क्योंकि डॉक्टर Boenninghausen ही एक ऐसे, अ, डॉक्टर थे जिन्होंने एग्जैक्टली कंप्लीट सिम्टम की प्रॉपर स्टडी की थी, प्रॉपर कॉन्सेप्ट को उन्होंने, अ, अरेंज करके एक्सप्लेन करने की पूरी पूरी कोशिश की थी। तो जो Boenninghausen थे वो कंप्लीट सिम्टम के बारे में बताते हैं एंड कॉन्कोमिटेंट सिम्टम्स को फॉलो करते हैं। जो कंप्लीट सिम्टम होता है लोकेशन, सेंसेशन एंड मॉडलिटी इसमें आती है। आगे बात करते हैं fundamental concept of BTPB। BTPB का फंडामेंटल कॉन्सेप्ट, BTPB का जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है वो क्या है? टोटल 4 कॉन्सेप्ट्स हैं, ठीक है। पहला डॉक्ट्राइन ऑफ कंप्लीट सिम्टम, सभी को पता है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि Boenninghausen क्या करते हैं, कंप्लीट सिम्टम्स को फॉलो करते हैं। तो पहला फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है डॉक्ट्राइन ऑफ कंप्लीट सिम्टम, या हम बोलेंगे doctrine of analogy, A N A L O G Y, analogy, complete doctrine of analogy बोल दें या doctrine of grand generalisation, जनरलाइजेशन, सॉरी। तो जो थर्ड है डॉक्ट्राइन ऑफ ग्रांड जनरलाइजेशन। तो टोटल ये जो तीनों हैं, तीनों का मीनिंग एक ही होता है। आप डॉक्ट्राइन ऑफ कंप्लीट सिम्टम बोल दें, डॉक्ट्राइन ऑफ एनालॉगी बोल दें, डॉक्ट्राइन ऑफ ग्रांड जनरलाइजेशन बोल दें, तीनों का मतलब एक ही है। गवर्नमेंट जॉब में यदि आता है डॉक्ट्राइन ऑफ ग्रांड जनरलाइजेशन, उसका मतलब भी कंप्लीट सिम्टम होता है। एनालॉगी तब भी हम वही समझेंगे, एंड कंप्लीट सिम्टम तो कंप्लीट सिम्टम है, जिसमें लोकेशन, सेंसेशन एंड मॉडलिटी तीन पार्ट आते हैं। आगे जो सेकंड फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है doctrine of concomitant, doctrine of concomitant, इसको फॉलो करिए Boenninghausen. फिर है evolution of remedies, evolution of remedies, और फोर्थ नंबर का है कॉन्कोडेंस, कॉन्कोडेंस। तो टोटल फोर फंडामेंटल कॉन्सेप्ट हैं। या फिलोसफिकल, फिलोसफिकल बैकग्राउंड की बात करेंगे तो वो किस, कौन सी फिलोसफी पे वर्क करते हैं, complete symptom and concomitant symptom पर। आगे बात करेंगे कि बी, BTPB जो है उसके फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स क्या हैं। फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स चार हैं, डॉक्ट्राइन ऑफ कंप्लीट सिम्टम या डॉक्ट्राइन ऑफ एनालॉगी या डॉक्ट्राइन ऑफ ग्रांड जनरलाइजेशन बोल दें। सेकेंड है डॉक्ट्राइन ऑफ कॉन्कोमिटेंट, थर्ड है evolution of remedy and fourth है कॉन्कोडेंस। तो टोटल चार फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स होते हैं किसके, BTPB के। नेक्स्ट देखते हैं टाइपोग्राफी। टाइपोग्राफी की बात करेंगे तो इसमें पांच टाइप की टाइपोग्राफी यूज़ की गई है, फाइव टाइप की। और मेरे का क्वेश्चन है कि BTPB में कितनी टाइप की टाइपोग्राफी यूज़ की गई है, फाइव टाइप की टाइपोग्राफी यूज़ की गई है। एंड कितने टाइप के ग्रेड यूज़ किए गए हैं, फाइव टाइप के ग्रेड्स यूज़ किए गए हैं। कितने टाइप की ग्रेड्स यूज़ किए गए हैं, फाइव टाइप के ग्रेड्स यूज़ किए गए हैं। और बोल सकते हैं फाइव टाइप के मार्क्स दिए गए हैं, पांच प्रकार के उन्हें नंबर्स दिए, मार्क्स दिए गए हैं। तो पांच टाइप की टाइपोग्राफी है, पांच टाइप के ग्रेड्स हैं या पांच टाइप के मार्क्स उन्हें दिए गए हैं। जो B B, BTPB जो बुक है उस बुक में जो भी MEDICINE को यूज़ किया गया, जो भी MEDICINE उसमें एक्सप्लेन की गई हैं, उन MEDICINES को पांच टाइपोग्राफी में लिखा गया है। पांच टाइप के टाइप टाइपोग्राफी का यूज़ करके एक्सप्लेन किया गया है ताकि प्रॉपर रिपर्टाइजेशन कर सकें, प्रॉपर सिमिलिमम कर सकें, सिलेक्शन ऑफ MEDICINE प्रॉपर कर सकें कौन प्रैक्टिशनर जब इसको यूज़ करें। तो पांच टाइप की टाइपोग्राफी, पांच टाइप के ग्रेड और पांच टाइप के मार्क्स दिए गए हैं। वो कौन कौन से हैं? पहला है first grade, second grade, third grade, fourth grade, fifth grade. पांच ग्रेड हो गए। पहले ग्रेड वाले को पाँच मार्क्स दिए गए हैं। यदि फर्स्ट ग्रेड आ रहा है उसका मतलब वो है उसे कितने मार्क्स दिए गए हैं, डॉक्टर Boenninghausen ने उसे कितने मार्क्स दिए हैं, फाइव मार्क्स दिए हैं। सेकंड ग्रेड आ रहा है तो फोर मार्क्स दिए हैं। थर्ड ग्रेड आ रहा है तो थ्री मार्क्स दिए हैं। फोर्थ ग्रेड आ रहा है 2 मार्क्स दिए हैं, एंड फिफ्थ ग्रेड आ रहा है तो 1 मार्क दिए। <clears throat> फिर से देखते हैं, टोटल 5 ग्रेड्स हैं, 1 2 3 4 5। जो फर्स्ट ग्रेड है उसे कितने दिए गए हैं, 5 मार्क्स। हमेशा याद रखना है पहली ग्रेड वाली MEDICINE को कितने मार्क्स दिए गए हैं, 5 मार्क्स दिए उन्होंने। सेकेंड ग्रेड वाली MEDICINE को 4 मार्क्स दिए हैं, थ-, थर्ड ग्रेड वाली को 3 मार्क्स दिए हैं, फोर्थ ग्रेड वाली को 2 मार्क्स दिए हैं, एंड फिफ्थ ग्रेड वाली को 1 मार्क उन्होंने दिया हुआ है। ठीक, आगे बात करते हैं <clears throat> डॉक्टर Boenninghausen की जो ओरिजिनल बुक थी, जो ओरिजिनल उन्होंने बुक लिखी थी, फर्स्ट बुक जो ओरिजिनल थी, ठीक है, 1846 में जो उन्होंने फर्स्ट ओरिजिनल बुक लिखी थी, B B, sorry, B T P B, जो BTPB जो ओरिजिनल उन्होंने बुक लिखी थी 1846 में, उनके अकॉर्डिंग उन्होंने जो 5 टाइपोग्राफी, जो Boenninghausen ने जो ओरिजिनल बुक में 1846 में जो बुक लिखी थी, उस बुक में जो उन्होंने टाइपोग्राफी यूज़ की थी वो कौन सी है, ठीक है, इटैलिक स्पेस्ड। पहली क्या है, इटैलिक स्पेस्ड, दूसरा है इटैलिक, तीसरा है रोमन स्पेस्ड, फिर Roman and Roman in parenthesis. कौन कौन सी है, italic spaced, italic spaced, italic, Roman spaced, Roman and Roman in parenthesis. Total ये 5 टाइप की टाइपोग्राफी लिखी थी। यदि हम इटैलिक स्पेस्ड की बात करेंगे, यदि हम बोलते हैं, यदि हमें क्या मिलती है, इटैलिक स्पेस्ड वाला, आ, टाइपोग्राफी मिलता है, इसका मतलब वो फर्स्ट ग्रेड, यदि कोई MEDICINE इटैलिक स्पेस्ड, आ, में लिखी हुई है तो वो MEDICINE जो है फर्स्ट ग्रेड MEDICINE है, और उसे कितने मार्क्स दिए गए हैं, 5 मार्क्स दिए गए हैं। 5 मार्क्स ही बोल दें या फर्स्ट ग्रेड बोल दें, बात एक ही है। यदि इटैलिक में हमको दिखती है MEDICINE तो उसे 4 मार्क्स दिए गए हैं, वो सेकेंड ग्रेड MEDICINE है। यदि रोमन स्पेस्ड है, इस फॉर्म में लिखी है यदि MEDICINE, तो 3 मार्क्स दिए गए हैं और थर्ड, थर्ड ग्रेड है वो। और अकेला रोमन में लिखा हुआ है वो MEDICINE तो सेकेंड, अ, मार्क दिए गए हैं, अ, सॉरी 2 मार्क्स दिए गए हैं, एंड ये फोर्थ ग्रेड MEDICINE है और रोमन इन पैरेंथेसिस दिया गया है तो इसे 1 मार्क दिया गया है और ये फिफ्थ ग्रेड का क्या है, MEDICINE है। तो Boenninghausen के according italic spaced, italic, Roman spaced, Roman and Roman parenthesis. Italic spaced मतलब फर्स्ट ग्रेड 5 मार्क। ठीक, यदि हम बात करेंगे इटैलिक की तो इटैलिक में आपको कितने देना है उसे, वो सेकंड ग्रेड है, 4 मार्क्स देना है। यदि रोमन स्पेस्ड की बात करेंगे, थर्ड ग्रेड है, 3 मार्क्स देना है। अकेला रोमन लिखा है सिर्फ तो 4 ग्रेड का MEDICINE है वो और उसे 2 मार्क्स देना है। और रोमन पैरेंथेसिस आ गया, सबसे वो कौन सा है, फिफ्थ ग्रेड का MEDICINE है और उसे हमें क्या देना है, सिर्फ 1 मार्क्स हमको देना होता है। आगे बात करेंगे डॉक्टर एलन के द्वारा, जो एलन ने जो, आ, उनका जो एडिशन आया था, एलन ने क्या किया, उन टाइपोग्राफी में उन्होंने चेंज करके लेके आया और वो चेंज क्या था, उन्होंने क्या कर दिया, इटैलिक स्पेस्ड को कन्वर्ट कर दिया कैपिटल में।
उनके अकॉर्डिंग भी फाइव है, लेकिन उन्होंने क्या कर दिया, इटैलिक स्पेस को काय में कन्वर्ट कर दिया, कैपिटल में, इटैलिक को कन्वर्ट कर दिया बोल्ड में, रोमन स्पेस को कन्वर्ट कर दिया इटैलिक में, रोमन को कन्वर्ट कर दिया रोमन में ही रहने दिया ऐसे, और रोमन पैरेंथेसिस को क्या में रख दिया, रोमन पैरेंथेसिस में रख दिया। तो एलन के अकॉर्डिंग जो पांच टाइपोग्राफी वो कौन सी है, bold, sorry capital, bold, italic, Roman, Roman parenthesis, capital, bold, italic, capital, bold, italic, Roman, Roman parenthesis. तो उन्होंने इसे कन्वर्ट कर दिया, तो इटैलिक स्पेस को कैपिटल में, इटैलिक को बोल्ड में, रोमन स्पेस को इटैलिक में, एंड रोमन और रोमन पैरेंथेसिस को बिल्कुल वैसे के वैसे रख दिया। तो यदि एलन के अकॉर्डिंग यदि कैपिटल में लिखा हुआ है, यदि एलन एडिशन में MEDICINE कैपिटल में लिखी हुई है, एलन एडिशन में यदि MEDICINE किस में लिखी है, कैपिटल में लिखी है, इसका मतलब फर्स्ट ग्रेड MEDICINE है, फाइव मार्क्स। यदि वो काय में लिखी, बोल्ड में लिखी है, सेकंड ग्रेड MEDICINE है, फोर मार्क्स। यदि वो काय में लिखी है, इटैलिक में लिखी है, थर्ड ग्रेड MEDICINE है, थ्री मार्क्स दिए गए हैं। यदि वो रोमन में लिखी है तो फोर ग्रेड MEDICINE एंड फोर उसको टू मार्क्स दिए गए हैं। और वो रोमन इन पैरेंथेसिस में लिखी है तो वो फाइव ग्रेड MEDICINE है, फिफ्थ नंबर का ग्रेड MEDICINE है, और उसे वन मार्क्स दिए, वन मार्क्स दिए गए हैं उस इस कंडीशन में लिखी हुई MEDICINE को, according to Allen, according to Boenninghausen. ये दोनों अलग अलग है, एग्जाम में आता है, ठीक है, कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। फर्स्ट ग्रेड मतलब Boenninghausen के अकॉर्डिंग क्या है, फाइव मार्क्स है। फर्स्ट ग्रेड एलन के अकॉर्डिंग भी क्या है, फाइव मार्क्स है, लेकिन जो उनके टाइपोग्राफी वो चेंज हो गई। तो एलन ने क्या किया था, कैपिटल को किस में चेंज किया था, कैपिटल उन्होंने टाइपोग्राफी किसके, किसको रिप्लेस करके किया था, इटैलिक स्पेस। गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन, गवर्नमेंट जॉब में पूछा जा सकता है कि कैपिटल जो टाइपोग्राफी है वो किसको रिप्लेस करके लिखी थी, इटैलिक स्पेस को, बोल्ड इटैलिक को, इटैलिक किसको है, रोमन स्पेस को, ठीक। तो ये आपको एक कॉन्सेप्चुअली आना चाहिए क्योंकि एग्जाम में आता है, कहीं से भी आ सकता है। ये टेबल आपको प्रॉपरली कैसा हुआ है याद होना चाहिए, ठीक। आगे हम देखते हैं plan and construction. Plan and construction तो टोटल BTPB को, BTPB को टोटल सेवन सेक्शन में बांटा गया है, या पूरी BTPB को टोटल सेवन सेक्शन में डिवाइड किया गया है। टोटल सेवन सेक्शंस में डिवाइड किया गया, सात सेक्शन में। गवर्नमेंट जॉब क्वेश्चन है कि BTPB को कितने सेक्शन में डिवाइड किया है, सेवन सेक्शन में डिवाइड किया गया है। पहला है माइंड एंड इंटेलेक्ट, काय में कन्वर्ट किया, पहला है mind and intellect first section है। सेकंड है parts of body and organ, second है parts of body and organ, थर्ड है sensation and complaints, sensation and complaints, sensation in general of gland of bone and skin, वो भी गाय में है, in general of gland of bone and skin, ये आपको याद होना चाहिए। फोर्थ है sleep and dream, fourth number का क्या है? Sleep and dream. Fifth number का क्या है? फीवर। सिक्स नंबर का क्या है? Alter alteration of state of health, alteration of state of health means modality जो है उसे हम बोलते हैं। एंड लास्ट है relationship of remedies, relationship of remedies. Total seven section है। पहला है माइंड एंड इंटेलेक्ट, सेकंड कौन सा है आपका part of bodies and organ, third कौन सा है आपका सेंसेशन एंड कंप्लेंट्स था आपका, फोर्थ कौन सा है sleep and dream, fifth number कौन सा है फीवर, सिक्स नंबर का क्या है आपका alteration of the state of health या हम उसे बोलेंगे मॉडलिटी, एंड लास्ट सेवन नंबर का है रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज। फिर एक बार देखते हैं, फर्स्ट क्या है आपका माइंड एंड इंटेलेक्ट, सेकंड है parts of body and organs, third है सेंसेशंस एंड कंप्लेंट्स, फोर्थ है स्लीप एंड ड्रीम, फिफ्थ है फीवर, सिक्स है alteration of the state of health या modality and relationship of remedies. Total seven sections होते हैं relationship of remedies. Total seven sections होते हैं किसमें, BTPB में, ठीक है ना। तो जो सेंसेशन एंड कंप्लेंट है उसमें आता है in general of gland of bone and of skin की बात करेंगे। जो फीवर वाला है, फीवर वाले में क्या पॉइंट्स आते हैं, circulation of blood, cold stage, coldness, heat, perspiration, compound fever and concomitant complaints. Fever के अंदर कौन कौन आता है, circulation of blood, cold stage, coldness, heat, perspiration, compound fever and concomitant complaints आता है। यदि हम अल्ट्रेशन की बात करेंगे, मीन्स मॉडलिटी की बात करेंगे, तो aggravation according to time, aggravation, situation and circum circumstance. पहला है इसमें aggravation according to time, time के अकॉर्डिंग क्या एग्रावेशन है, फिर aggravation according to situation and circumstance की बात करेंगे, एंड एम्लोरेशन बाय पोजीशन या सर्कमस्टेंस। एम्लोरेशन तो एग्जैक्टली वो क्या है, सिक्स नंबर की मॉडलिटी आती है जिसमें एग्रावेशन एंड एम्लोरेशन बताया गया। एग्रावेशन टाइम के अकॉर्डिंग, सिचुएशन के अकॉर्डिंग एंड सर्कमस्टेंस के अकॉर्डिंग। जो एम्लोरेशन बताया गया है वो पोजीशन एंड सर्कमस्टेंस के अकॉर्डिंग डिस्क्राइब किया गया है। एंड लास्ट है रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज़। तो ये टोटल सेक्शंस होते हैं किसमें, सेवन BTPB में। तो इस बोर्ड में जो भी पॉइंट लिखा है अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। गवर्नमेंट जॉब में ये पूरे ट्रांसलेट आ सकते हैं, स्पेसिफिक टी एफ एल एन वाला जो ट्रांसलेशन है वो आ सकता है, कौन सी बुक को ऐड किया गया है, कितने फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स हैं ये आपको पता होना चाहिए। ये टाइपोग्राफी वाला जो पार्ट है it is a very important for BTPB और एग्जाम के व्यू से, गवर्नमेंट जॉब के व्यू से मोस्ट मोस्ट आईएमपी है। कितने सेक्शंस हैं जो आपको याद होने चाहिए, वो इसमें टोटल नंबर कितने हैं, फोर्थ नंबर का कौन सा है, फर्स्ट नंबर का कौन सा है, सेवन नंबर का कौन सा है, ये आपको याद होना चाहिए एग्जैक्टली BTPB के लिए। ठीक, देखते हैं BTPB में Boenninghausen repertory में BTPB के लिए एग्जैक्टली कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, स्पेशल पॉइंट्स हैं for government job. Government job के लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद होने चाहिए। ठीक, पहला पॉइंट देखते हैं हम लोग स्पेशल फीचर्स में, there were no nosode and sarcode in repertory. ये बोला गया है, ये बताया है कि इस repertory में, BTPB repertory में ना तो कोई नोसोड है और ना तो कोई सार्कोड का यूज़ किया गया है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, BTPB repertory में ना तो कोई सार्कोड है और ना तो कोई नोसोड है, इसका यूज़ किया गया है। नेक्स्ट ये बताया गया कि 141 मेडिसिन जो हैं चैप्टर ऑफ रिलेशनशिप, रिलेशनशिप में, चैप्टर ऑफ रिलेशनशिप में 141 मेडिसिन का यूज़ किए हैं, लेकिन उसमें से 51 मेडिसिन्स को, सॉरी 15 मेडिसिन्स को, 15 मेडिसिन्स को are exclusively used in chapter of relationship. तो Boenninghausen की जो BTPB repertory है, उनके जो रिलेशनशिप वाला जो चैप्टर है, रिलेशनशिप ऑफ रेमेडी वाला जो चैप्टर है, उसमें 141 मेडिसिन्स हैं, लेकिन उसमें जो ज़्यादा मेडिसिन्स बहुत बार यूज़ की गई हैं वो कौन सी है, फिफ्टीन, पंद्रह मेडिसिन्स को है जो एक्सक्लूसिवली क्या किया गया है, यूज़ किया गया है। तो गवर्नमेंट जॉब का पॉइंट बनता है ये वाला एंड ये वाला। आगे बात करेंगे रोमन इन पैरेंथेसिस, जो टाइपोग्राफी है रोमन इन पैरेंथेसिस जो Boenninghausen की ओरिजिनल टाइपोग्राफी है एंड जो टी एफ एलन की है उनकी जो एलन की जो है उनमें भी जो टाइपोग्राफी है रोमन इन पैरेंथेसिस वो exactly use in relationship, relationship में इसका यूज़ किया गया है। ठीक, रिलेशनशिप जो चैप्टर है इसमें क्या किया गया है, इसका यूज़ किया गया है। आगे बात करते हैं BTPB followed the Hahnemann anatomical schema. Anatomical schema जो Boenninghausen थे उन्होंने क्या किया था, हैनीमैन एनाटॉमिकल स्कीमा को यूज़ किया था for arrangement of rubrics. Most important point, जो BTPB में Boenninghausen ने जो रूब्रिक्स को अरेंजमेंट करा था, जो अरेंज किया था, उस अरेंजमेंट के लिए उन्होंने किसको फॉलो किया था, हैनीमैन के एनाटॉमिकल स्कीमा को। Hahnemann anatomical schema, Hahnemann anatomical schema का यूज़ किया था BTPB में रूब्रिक्स को अरेंज करने के लिए। किनने, Boenninghausen ने। आगे बात करेंगे Boenninghausen has divided back into four parts.
जो Boenninghausen की जो repertory है BTPB repertory में जो बैक पार्ट है, बैक वाला जो पार्ट है या बैक वाला जो सेक्शन है, उसे उन्होंने क्या किया है, चार पार्ट में डिवाइड किया है। ठीक है, पहला पार्ट है स्कैपुला, फर्स्ट पार्ट है स्कैपुला, सेकंड पार्ट है back in general, second part क्या है back in general, third part है वो क्या है creuse corresponding to sacrum, corresponding to sacrum creuse. जो नेक्स्ट थर्ड पार्ट है K R E U Z creuse, creuse जो है ये जो है करस्पॉन्डिंग टू सैक्रम है। और जो फोर्थ पार्ट है, जो फोर्थ नंबर का पार्ट है वो क्या है steiss, steiss S T E I double S, steiss region of coccyx, coccyx, region of coccyx. तो टोटल चार पार्ट हैं। पहला बताता है स्कैपुला को, सेकंड बताता है बैक इन जनरल, थर्ड बताता है करस्पॉन्डिंग टू सैक्रम, और स्टाइस जो है रीजन ऑफ कॉकिक्स, कॉकिक्स के बारे में बताता है। तो उन्होंने बैक पार्ट को चार पार्ट में डिवाइड किया है। आगे बात करेंगे according to Boenninghausen mental symptoms used for differentiation of remedies. Most important point याद रखना है आपको कि जो Boenninghausen का जो मेंटल रुब्रिक्स हैं, जितने भी मेंटल सिम्टम्स हैं, उन्होंने जो भी मेंटल सिम्टम्स पे काम किया है, जो मेंटल सिम्टम्स को उसने अपनी BTPB repertory में यूज़ किया है और एग्जैक्टली उनका यूज़ क्या है, वो क्या यूज़ करते हैं रेमेडीज़ को डिफ्रेंशिएट, रेमेडीज़ को डिफ्रेंशिएट करने के लिए मेंटल सिम्टम्स का यूज़ करते हैं कौन, Boenninghausen. तो Boenninghausen की जो repertory है BTPB में जो मेंटल सिम्टम्स हैं उनका यूज़ किसके लिए, डिफ्रेंसिएशन ऑफ रेमेडीज़, रेमेडीज़ को डिफ्रेंशिएट करने के लिए किया जाता है। आगे बात करते हैं कैंट और हीरिंग जो थे, डॉक्टर कैंट और डॉक्टर हीरिंग जो थे क्रिटिसाइज्ड BTPB, BTPB को क्रिटिसाइज करने वाले, सबसे ज़्यादा क्रिटिसाइज करने वाले, BTPB को सबसे ज़्यादा क्रिटिसाइज, स्ट्रांगली क्रिटिसाइज करने वाले कौन थे, कैंट और हीरिंग थे। ठीक है ना, वो भी कौन से, डॉक्ट्राइन ऑफ एनालॉगी। BTPB का जो डॉक्ट्राइन ऑफ एनालॉगी है, डॉक्ट्राइन ऑफ एनालॉगी, BTPB का जो डॉक्ट्राइन ऑफ एनालॉगी है उसको क्रिटिसाइज, स्ट्रांगली क्रिटिसाइज करने वाले जो थे वो कौन थे, डॉक्टर कैंट थे और डॉक्टर हीरिंग थे। उन्होंने स्ट्रांगली ने क्या किया, क्रिटिसाइज किया। गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है भी। आगे बात करेंगे कॉन्कोडेंस वर्ड, जो कॉन्कोडेंस वर्ड है, कॉन्कोडेंस वर्ड जो है, कॉन्कोडेंस वर्ड जो है फर्स्ट टाइम किसने यूज़ किया था, Boenninghausen ने। मोस्ट टाइम भी क्वेश्चन है गवर्नमेंट जॉब का कि कॉन्कोडेंस वर्ड जो है पहली बार कौन ने यूज़ किया था? वो यूज़ किया था कितने? Boenninghausen जी ने किया था। आगे बात करेंगे, there is no cross reference. BTPB में क्रॉस रेफरेंस नहीं है। मोस्ट मोस्ट आईएमपी। यदि आप कैंट repertory की बात करें तो कैंट repertory में क्रॉस रेफरेंस प्रेजेंट है, लेकिन Boenninghausen की जो BTPB repertory है उसमें कोई भी क्रॉस रेफरेंस नहीं है। क्रॉस रेफरेंस के बारे में नहीं बताया गया, उसमें क्रॉस रेफरेंस है ही नहीं। ठीक, आगे बात करते हैं mind and intellect. Mind and intellect जो पहला चैप्टर है, फर्स्ट सेक्शन है, पहला सेक्शन है किसका? BTPB का, माइंड एंड इंटेलेक्ट। एग्जैक्टली वो ओरिजिनली क्या है? Mind and soul. Boenninghausen के अकॉर्डिंग क्या है? माइंड एंड सोल। क्या है वो? माइंड एंड सोल है। माइंड एंड इंटेलेक्ट एग्जैक्टली क्या है? माइंड एंड सोल है। किसमें? Boenninghausen के according. 35 rubrics in mind and intellect. Intellect and mind and intellect जो सेक्शन है, माइंड और इंटेलेक्ट जो सेक्शन है उसमें कितने रूब्रिक रखे गए हैं? 35 रूब्रिक्स हैं। दोनों में कितने हैं? 35 रूब्रिक्स हैं, जिसमें से 18 रूब्रिक्स इन माइंड, 18 रूब्रिक किसमें है? माइंड में। 18 rubrics in mind and 17 rubrics in intellect. दोनों की बात करेंगे तो 35 रूब्रिक्स हैं। मोस्ट मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन बनता है कि आ, जो BTPB का जो माइंड एंड इंटेलेक्ट चैप्टर है या सेक्शन है उसमें कितने रूब्रिक हैं? 35 रूब्रिक्स हैं। यदि हम माइंड की बात करेंगे तो उसमें कितने हैं? 18 रूब्रिक्स हैं और 17 किसमें हैं? इंटेलेक्ट में हैं। आगे बात करते हैं, Boenninghausen's work was most popular in American homeopathy. Boenninghausen के द्वारा जो भी काम किया गया, Boenninghausen के द्वारा जो भी काम किया गया मोस्ट पॉपुलर था किसमें? अमेरिकन होम्योपैथी में। अमेरिकन होम्योपैथी में सबसे मोस्ट पॉपुलर जो वर्क है वो किसको माना गया है? Boenninghausen का माना गया है। मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है गवर्नमेंट जॉब का। आगे बात करेंगे BTPB, BTPB we are deal has two parts. जो BTPB है वो डील्स करती है has two part. First part जो है इंट्रोडक्शन है by H A Robert, by H A Robert के द्वारा जो फर्स्ट पार्ट है वो इंट्रोडक्शन है, और जो सेकंड पार्ट है वो रिवाइज्ड है, इनलार्ज्ड है, कौन सा? टी एफ एल एन। जो BTPB है एग्जैक्टली डील है we are we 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 are deals has two part, मतलब जो BTPB है उसके दो पार्ट्स हैं। पहले पार्ट जो है इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है जो एच ए रॉबर्ट का है, और जो सेकंड पार्ट है जो बात करते हैं उसमें वो कैसा है, उसको टी एफ एल एन ने दिया है, रिवाइज पार्ट है, इनलार्ज पार्ट होता है, ठीक है ना। जो सेकंड पार्ट है BTPB का नो सब्जेक्टिव सिम्टम्स, उनमें कोई भी सब्जेक्टिव सिम्टम्स नहीं है। जो BTPB का जो सेकंड पार्ट है, जिसे इनलार्ज पार्ट है, रिवाइज्ड पार्ट है, टी किसके द्वारा, टी एफ एल एन के द्वारा, उसमें कोई भी सब्जेक्टिव सिम्टम्स नहीं है। आगे बात करेंगे सोर्स ऑफ BTPB। BTPB का जो सोर्स है वो कौन सा है? मटेरिया मेडिका प्यूरा है। कौन है? मटेरिया मेडिका प्यूरा है। सोर्स ऑफ जो BTPB है वो कौन सा एग्जैक्टली? मटेरिया मेडिका प्यूरा है। क्या है? मटेरिया मेडिका प्यूरा है। आगे बात करेंगे Boenninghausen. Boenninghausen की बात करेंगे तो जो Boenninghausen है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है और Boenninghausen के अकॉर्डिंग है। तो जो Boenninghausen है, first to make first general repertory, Boenninghausen ने सबसे पहली फर्स्ट जनरल repertory, जो जनरल repertory है, जो हम बोलेंगे कि होम्योपैथी में जो है पहली जनरल repertory कौन सी है, वो किन्होंने दिया? Boenninghausen ने दिया। तो उन्होंने बनाया फर्स्ट जनरल repertory, किसने बनाया? Boenninghausen ने बनाया। सेकेंड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि evolution of remedies in particular rubrics, particular rubrics में evolution of remedy, particular rubrics में मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखें, पर्टिकुलर रुब्रिक्स में एवोल्यूशन ऑफ रेमेडी के लिए जो है किन्होंने दिया, उसके बारे में किस किसने बताया? Boenninghausen ने बताया पहली बार। पहली बार पर्टिकुलर रुब्रिक्स में, पर्टिकुलर रुब्रिक्स में एवोल्यूशन ऑफ रेमेडी के बारे में किसने बताया, कौन बता रहे हैं वो? Boenninghausen जी बता रहे हैं। आगे बात करें principle of analogy, principle of analogy या डॉक्ट्राइन ऑफ एनालॉगी जो है वो किसने दिया पहली बार, फर्स्ट टाइम किसने दिया? Boenninghausen ने दिया। आगे बात करेंगे फर्स्ट टाइम उन्होंने क्या किया, डेवलप किया किसको? Concordance of remedies. Concordance word भी उन्होंने पहली बार यूज़ किया और डेवलप किया था कॉन्कोडेंस ऑफ रेमेडी के बारे में। तो Boenninghausen ने क्या फर्स्ट टाइम जो होम्योपैथी को पहली बार यदि बात करेंगे तो फर्स्ट जनरल repertory पहली बार किसने दिया, किसे किसने बनाया? Boenninghausen ने बताया। पर्टिकुलर रुब्रिक्स में इवोल्यूशन ऑफ रेमेडी के बारे में पहली बार किसने बताया? Boenninghausen ने बताया। प्रिंसिपल ऑफ एनालॉगी या डॉक्ट्रिन ऑफ एनालॉगी के बारे में पहली बार किसने बताया? डॉक्टर Boenninghausen ने बताया। और कॉन्कोडेंस वर्ड को पहली बार किसने यूज़ किया? Boenninghausen ने किया। इसलिए develop of concordance of remedies जो है इसे भी डेवलप करने के लिए, इसे बताने के लिए ये सबसे पहले किसने बोला? Boenninghausen ने। तो Boenninghausen ने ये चार मोस्ट इंपॉर्टेंट जो वर्क हैं पहली बार होम्योपैथी के लिए किए थे। कौन से किए थे? फर्स्ट जनरल repertory, दूसरा क्या उन्होंने बताया आपका पर्टिकुलर रुब्रिक्स में इवोल्यूशन ऑफ रेमेडी के बारे में बात किया, analogy, doctrine of analogy, principle of analogy के बारे में बात किया, कॉन्कोडेंट वर्ड को लेके आया, development of concordant of remedies, concordant word को लेके आया, development of concordant of remedies, इसको फर्स्ट टाइम होम्योपैथी में डेवलप किया। इन चारों के बारे में यदि फर्स्ट टाइम किसने लेके आया इसके बारे में बात करेंगे तो वो वन एंड ओनली कौन है, Boenninghausen है। कौन से? डॉक्टर Boenninghausen. तो ये कुछ स्पेशल पॉइंट्स हैं जो डॉक्टर Boenninghausen की BTPB repertory के लिए हैं, जो आपको याद होने चाहिए। गवर्नमेंट जॉब के लिए most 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 IMP question से मोस्ट मोस्ट आईएमपी पॉइंट्स हैं जो एग्जाम में आ सकते हैं। इसके अलावा यदि कोई BHMS exam दे रहा है, डिप्लोमा कोर्सेज दे रहा है, तो वो स्पेशल पॉइंट तो हेडिंग डाल के वो इन्हें एक्सप्लेन कर सकता है, पॉइंट टू पॉइंट जैसे मैंने लिखा है बिल्कुल वैसे ही वो लिख सकता है, ताकि आपका जो जो आपने क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक्सप्लेन किया है, उसकी इम्पोर्टेंस और बढ़ जाए, एग्जामिनर को आपका क्वेश्चन और अच्छा लगे, ताकि आपको प्रॉपर मार्किंग उसमें हो सके। ठीक।